हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ most famous and popular sweet recipe milk peda. शायद ही कोई ऐसा ओकेशन होगा जहाँ पे हम पेड़े का इस्तेमाल नहीं करते हैं और शायद ही कोई होगा जिसे ये पेड़ा पसंद ना हो। ऐसी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, सॉफ्ट और माउथ मेल्टिंग पेड़े को हम बनाएंगे आज, और वो भी सिर्फ दूध के साथ। इसमें ना तो हम खोए का इस्तेमाल करेंगे, ना ही मिल्क मेड या मिल्क पाउडर। इसे हम बनाएंगे सिर्फ दूध के साथ। तो इसके लिए मैंने लिया है हाफ लीटर मिल्क। ये फुल फैट मिल्क है, आप चाहो तो गाय का जो दूध होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फुल फैट मिल्क का यूज़ किया है और ये हाफ के जी है। अभी मैंने इसको डाला है पैन में। पैन में डालकर इसे लगातार चलाते हुए पहले मैं इसे एक बॉईल आने दे रही हूँ। जैसे इसमें एक बॉईल आएगा उसके बाद मैं गैस का फ्लेम स्लो करके इसे लगातार चलाते हुए, मीन्स बीच-बीच में चलाते हुए पहले हमें पकाना है। जब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा उसके बाद इसे हमें कंटिन्यूसली मिक्स करना है। तो अब दूध में बॉईल आया है। बॉईल आने के बाद मैंने गैस का फ्लेम स्लो कर दिया है। स्लो करके अब इसे मैं गाढ़ा होते तक पका रही हूँ। अब दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो गया, इसे हमें और भी पकाना है और साइड से इस तरीके से निकालना है क्योंकि दूध की जो मलाई है कढ़ाई में लगती है। तो अब आप देख सकते हैं दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया, बट पूरी तरीके से नहीं हुआ है। तो अब इसमें मैं डालूँगी शक्कर। शक्कर यहाँ पे मैं दो टेबलस्पून जितना यूज़ कर रही हूँ। मैंने वन फोर्थ कप लिया है पर मैंने पूरा नहीं डाला है। वैसे हाफ लीटर दूध में वन फोर्थ कप शुगर लगता है, तो शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। शुगर या शक्कर डालते साथ आप देख सकते हैं दूध पानी छोड़ने लगा है, थोड़ा सा और पतला हो गया। अब यहाँ पे हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाना है क्योंकि दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो गया। अगर हम थोड़ा सा भी छोड़ देंगे तो वो कढ़ाई में चिपक जाएगा। इस तरीके से साइड से छुड़ाते हुए एकदम धीमी आंच पर इसे मिक्स करते हुए हमें गाढ़ा पकाना है, इतना गाढ़ा। अब यहाँ पे मैं हाफ टीस्पून जितना घी डाल रही हूँ। घी डालने से ये पैन में चिपकेगा नहीं और पेड़े में एक अच्छी शाइन आएगी। अब इसे हम एक दो मिनट और पकाते हैं धीमी आंच पर। उसके बाद इसे हम गैस का फ्लेम ऑफ करके ठंडा करेंगे। उसके पहले आप थोड़ा सा इस तरीके से निकाल कर चेक कर लेना, अगर बॉल बन रहा है मतलब हमारा पेड़े का जो मिक्सचर है वो बन के तैयार है। अब पेड़े का मिक्सचर बन के तैयार है। मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद भी इसे हमें मिक्स करते हुए ठंडा करना है क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म है और ये कढ़ाई से चिपक सकता है। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ। डाल के अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि इलायची का जो फ्लेवर है इसमें आ जाए। आप बिना इलायची डाले भी इसे बना सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है, या थोड़ा सा आप गुलाब जल भी डाल सकते हैं। उसके बाद हाथ को थोड़ा सा घी लगा के चिकना करना है और ये जो पेड़े का मिक्सचर है इसे हमें एकदम चिकना करना है। जिस तरीके से हम आटे को चिकना करते हैं वैसे ही इसे चिकना करने से पेड़े एकदम अच्छे रहेंगे और उसमें शाइन आएगा।
अब यहाँ पे बैटर को हमें पूरा ठंडा करना है, बट मेरा बैटर थोड़ा सा कुनकुना गर्म है क्योंकि मुझे तुरंत बनाना है। आप इसे पूरा ठंडा करने के बाद भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसके बॉल्स बना रही हूँ। आप उसी साइज़ के बॉल्स बनाना जिस साइज़ के आपको पेड़े बनाने हैं। यहाँ पे पेड़े ना तो मैं बहुत ज़्यादा बड़े बना रही हूँ, ना ही बहुत ज़्यादा छोटे बना रही हूँ, थोड़े से मीडियम साइज़ के ही बना रही हूँ। इस तरीके से हम लोग सारे बॉल बना के रेडी कर लेते हैं। अब हमारे सारे बॉल बन गए हैं। उसके बाद मैं एक peda उठा रही हूँ। एक peda उठाकर इसे मैं इस तरीके से उंगली से प्रेस कर रही हूँ। प्रेस करके इसमें मैं एक कटा हुआ पिस्ता रख रही हूँ। मैं इसे इस तरीके से इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैं हलवाई स्टाइल में बना रही हूँ। आप चाहो तो सिंपल ऐसे भी peda बना सकते हैं, वैसे भी बहुत अच्छा लगता है। अभी मैं आपको एक और बना के दिखा रही हूँ। एक peda लेकर इस तरीके से उंगली से प्रेस करके इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट आप रख सकते हैं। यहाँ पे मैं पिस्ता रख रही हूँ, आप काजू, बादाम या केसर भी रख सकते हैं। आप देख सकते हैं इन पेड़ों में ना तो हमने मिल्क पाउडर डाला है, ना ही खोवे का यूज़ किया है, ना ही कंडेंस मिल्क डाला है, फिर भी हमारे पेड़े बहुत ही ज़्यादा सुंदर बने हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। ये पेड़े आप बनाकर फ्रिज में रख के 10 से 15 दिन तक यूज़ कर सकते हैं और फ्रिज के बाहर रखकर इसे आप 4 से 5 दिन तक यूज़ कर सकते हैं। अब हमारे सारे पेड़े बन गए हैं। अब आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.